नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि जो उत्तराखंड सरकार ने कैबिनेट का बहुत बड़ा फैसला उन लोगों के लिए लिया है जो पर्यटन क्षेत्र में अपना कामकाज करना चाहते हैं। अभी तक जो दीनदयाल उपाध्याय पर्यटन योजना चल रही है, उस पर्यटन योजना में उत्तराखंड के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उन्हीं में सब्सिडी अलाउ थी और शहरी क्षेत्रों में भी अलाउ थी। लेकिन कैबिनेट ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला उन लोगों के लिए लिया है जो लोग ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे थे। उन ग्रामीण क्षेत्रों में पलायन की जो स्थिति बनी थी उसको देखते हुए सरकार ने यह सोचा कि रोजगार मैक्सिमम वहां पर पहुंचाया जाए और इसीलिए अब ग्रामीण क्षेत्रों में ही दीनदयाल उपाध्याय योजना में होम स्टे जो कोई बनाना चाहता है वही होम स्टे योजना में अनुदान का भी लाभ ले पाएगा। सब्सिडी उन्हीं लोगों को मिलेगी जो ग्रामीण क्षेत्रों में कामकाज करना चाहते हैं। यानी सरकार ने स्पष्ट कह दिया कि नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत में जो होम स्टे योजना का लाभ लेना चाहते हैं उनको पूर्ण रूप से पाबंदी लगा दी है और ग्रामीण क्षेत्र में इसका लाभ मिले, ये बहुत बड़ी सरकार की एक गुड गवर्नेंस की बात की जाए तो गुड गवर्नेंस के लिए सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में काम कर रही है। तो अगर आप लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और होम स्टे योजना का सरकार का लाभ उठाना चाहते हैं तब ही आपको इस योजना का लाभ मिलेगा, क्योंकि होम स्टे योजना में सरकार करीब करीब 10 लाख रुपए की अपनी ओर से अनुदान देती है और वो अनुदान ही लोगों के काम आता है, तभी पर्यटन की जो पॉलिसीज है वो परवान चढ़ रही हैं। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी और कुछ जानना चाहते हैं तो हम लोग कोशिश करेंगे आई बटन में इसका लिंक दे दें, जो सब्सिडी से संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं या होम स्टे योजना का कैसे आप लाभ उठा सकते हैं। हमारी एक पिछली एक वीडियो है उसका हम लोग आई बटन में लिंक भी दे देंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देंगे, जिसके जरिए आप उन योजनाओं को तफसील से देख सकते हैं। नमस्कार।